नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलू। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं, जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन देने जा रहा हूं, वो वीडियो है डेली स्वैग का और इसका टाइटल है India now ranks third in global scientific publications says US report. तो जैसा कि आप सबको पता है कि GLOBAL SCIENTIFIC PUBLICATIONS की रिपोर्ट आई है और उसमें इंडिया जो है वो तीसरे नंबर पर है। इसका मतलब ये हुआ कि साइंस को लेकर इंडिया में बहुत ज्यादा काम किया जा रहा है और साइंस से रिलेटेड जर्नल्स, आर्टिकल्स ये पब्लिश किए जा रहे हैं और uh, उसी की ये रैंकिंग है कि भाई ये दर्शाती है कि किसी भी देश में साइंस को लेकर कितना कैसा माहौल है, कितना काम किया जा रहा है, वहां की जो नई पीढ़ी है वो कितना इन्वॉल्व हो रही है साइंस में, तो उसी की ये रैंकिंग है। तो चलिए इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कह रही है आइए देखते हैं। जवाब बड़ा मजेदार होने वाला है मुझे लग रहा है, क्योंकि साइंस की बात हो रही है और, और पाकिस्तान सामने है। चलिए
सर, बेसिकली मेरा आज का आपसे बात करने का पर्पस ये है कि अभी science and research and technology के ऊपर हम बात करें तो दुनिया देखती का रेस लगाई हुई दुनिया ने कि कौन आगे जाता कौन आगे जाता। सबसे पहले अगर हम बात करें चाइना की, चाइना के बाद अमेरिका की, अमेरिका के बाद इंडिया की, तो ये बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी के लिहाज से बहुत ज़्यादा आगे जा रहे हैं। पाकिस्तान कहाँ स्टैंड कर रहा है इन सब ममालिकों को देखें तो?
पहली बात तो यह है, आप कई मुल्कों के नाम छोड़ गए हैं, अमेरिका और चाइना के बाद एकदम इंडिया आ गया है। इंडिया में तो अमेरिकन और जर्मन और दूसरे चाइनीज़ कंपनियाँ लगी हुई हैं, वो उधर उनको लेबर सस्ती पड़ती है, इस वजह से वो उधर काम कर रहे हैं। और हकीकत में चाइना इंडिया में तो कोई अपनी टेक्नोलॉजी नहीं है, वो सारी टेक्नोलॉजी तो बाहर से कंपनियाँ अपने साथ लेके आई हुई हैं ना। और एक अच्छी इंडस्ट्री है, इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है और उसकी इंडस्ट्री, उसके अंदर लोग पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से जो कोई बेकार सी भी चीज़ होती है वो जब आधी वहाँ भी ले ले उधर की, तो वो तो उनकी तो कंपनी हिट हो जाती है ना। तो असल।
इसीलिए तो देखें।
देखिए, ये है एक टिपिकल पाकिस्तानी माइंडसेट, जिसे हम मुल्ला माइंडसेट कहते हैं। ये पाकिस्तानियों के लिए कह रहा हूं मैं कि नॉर्मली वहां पर यही होता है कि इस तरह की चीजें बता दी जाती हैं। ये उस देश का बंदा कह रहा है जिसको जरा भी आइडिया नहीं कि इंडिया क्या है साइंस और टेक्नोलॉजी के मामले में। जीरो हमने इन्वेंट किया। चलिए मैं एंशिएंट इन्वेंशन छोड़ देता हूं, मॉडर्न में आते हैं हम। मॉडर्न में यूएसबी की इन्वेंशन हमने की, जो कंप्यूटर में पेंटियम चिप यूज होते थे उन उसकी इन्वेंशन इंडियन ने की। आप जब आएंगे इसमें वाईफाई में, तो वाईफाई का जो बेस था वो जगदीश चंद्र बसु की रिसर्च थी वायरलेस की, उसके ऊपर हुई। और मैं आपको सैकड़ों ऐसे इन्वेंशन गिना सकता हूं जो इंडियंस ने की है। <laughs> एंशिएंट टाइम छोड़ दीजिए, हमारी तो हजारों साल से, दसियों हजार साल से परंपरा जो चली आ रही है, जो चीजें हमने सीखी हैं, वो चाहे कैटरेक्ट सर्जरी हो, आ, ये भी इंडिया में इन्वेंट हुई, वो चाहे प्लास्टिक सर्जरी हो, वो भी इंडिया में इन्वेंट हुई। आप लोग क्या बात करते हो यार। <laughs> इसीलिए हम हंसते हैं आपके ऊपर, क्योंकि आप जानबूझकर ये चीज स्वीकार नहीं करना चाहते, क्योंकि जैसे ही आपने स्वीकार किया आप कमतर हो जाओगे। आप ये समझते हो बॉस, इससे कमतर नहीं हुआ जाता, इससे सीखा जाता है, समझा जाता है कि हम भी कुछ करें। <laughs> <laughs> लेकिन खैर आपकी, मैं समझ सकता हूं आपकी प्रॉब्लम क्या है। आपकी प्रॉब्लम वही है, अभी थोड़ी देर में मुझे लग रहा है बिल्कुल थोड़ी देर में वो प्रॉब्लम का नुमा, नुमाइंदगी आप, मतलब आप नुमाया करेंगे अपनी इस बयान में, आप देख लीजिएगा, थोड़ी देर में होने वाला है।
अगर आप पॉपुलेशन की बात करेंगे, पाकिस्तान में पॉपुलेशन के लिहाज से दुनिया का छठा या पांचवा बड़ा मुल्क है। आपने कहा कि इंडिया की अपनी कोई चीज़ नहीं है, लेकिन मैं बताऊं स्पेस एंड रिसर्च टेक्नोलॉजी के ऊपर, स्पेस के बारे में अगर हम बात करें तो अभी 2025 या 30 के अंदर इंडिया एक सुपर पावर बनने जा रहा चाइना को बीट करने के बाद। ये प्रिडिक्शन आ रही है भाई। ये स्पेस की एजेंसीज के ऊपर आपको पता है स्पेस टेक्नोलॉजी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए।
आ, हो सकता है उनका एक अपनी रिसर्च होगी, मेरी एक अपनी रिसर्च है, मैं नहीं मानता, क्योंकि मैं यही समझता हूँ कि अभी तो वैसे भी हमारा एक यकीन है, तो इंडिया भी बहुत पीछे है और हमने उसको, हम उससे आगे निकल रहे हैं और निकलेंगे। मैं नहीं मानता भाई, मैं बिल्कुल
आप कैसे
मेरी भी अपनी एक रिसर्च है कि आप जो हैं एक नंबर के जाहिल हैं और आप जो है आप इंसान ही नहीं हैं, आप वानरों की श्रेणी में आते हैं। आप मान लेंगे मेरी बात? लोग मुझ पर हंसेंगे ना अगर मैं ऐसा कहूंगा तो। <laughs> लोग हंसेंगे यार कैसी बातें कर रहा है यार, क्या मतलब बिना फैक्ट्स के बातें कर रहा है। सेम सिचुएशन आपकी हुई पड़ी है, आपको फैक्ट्स पता ही नहीं है, आप फैक्ट्स सोचना और समझना ही नहीं चाहते। मैंने जो मान लिया है कि ये जी सूरज नहीं है, ये चांद है, तो मैं, मैं यही मानूंगा कि ये चांद है। तो ये मेंटालिटी आप लोगों में ही पाई जाती है। बाकी तो इसीलिए दुनिया देख रही है कि आप जो है वो कब्र में समाते जा रहे हो और हम जो है वो जमीन से ऊपर अंतरिक्ष में पहुंच गए हैं। <laughs>
नहीं मानते क्या हम कैसे निकल रहे हैं? सर फैक्ट एंड फिगर्स पे बात करेंगे हम, हमने वो जज्बाती होकर बयानात नहीं देने, फैक्ट एंड फिगर्स पे बात करेंगे।
ख्याली दुनिया पे मैं नहीं चलता और नाउमीदी मेरे में बिल्कुल नहीं है, और एक मुसलमान होने के नाते तो नाउमीदी तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए ना।
आ गई ना बात, इसी की बात मैं कर रहा था। <laughs> पाकिस्तानियों बड़े पाकिस्तानी प्रेडिक्टेबल हो गए हैं, बस वही छह सात फ्रेजेस हैं, बस वही रट लिया है इन्होंने, बचपन से घुट्टी पिला दी गई है मदरसों में और हर जगह स्कूलों में, और वही घुट्टी ये लोग पीते रहते हैं कि जी फिजिक्स का इंट्रोडक्शन चैप्टर मैंने आपको बताया ही था कि कैसे हुआ इस दुनिया का जन्म। <laughs>
एग्जैक्टली
तो बहरहाल मैं फिर वही कहूँगा कि वो इतने भी आगे नहीं है, ये बस हमारी सोच है कि वो आगे हैं।
सर हमारी सोच नहीं, वो कर रहे हैं ना भाई। अभी अगर इकोनॉमी की बात करें तो दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बन गया भाई वो। अब भी हमें कोई चीज़ चाहिए जानने के लिए, या हम इस फैक्ट को क्यों नहीं तस्लीम करते, हम क्यों नहीं मानते?
दुश्मन दुश्मन ही होता है, हम उनको दुश्मन मानते हैं, और दुश्मन जो होता है उसकी कभी तारीफ़ नहीं की जाती, तो हम क्यों तारीफ़ करें उनकी।
सर अगर दुश्मन हमसे आगे जा रहा तो भाई इस चीज़ को मानना पड़ेगा ना। तारीफ़ देखें कि अगर तारीफ़ करने से वो या हमारे तारीफ़ करने से वो कम तो नहीं हो जाएगा ना बढ़ जाएगा, लेकिन हमें हमारा पता चलेगा कि भाई हम किसी की काबिलियत को कितना एक्सेप्ट करते हैं और हम कितना को डेवलप होने की खुद कोशिश कर रहे हैं?
असल में बात यह है ना कि थोड़ी सी मसले मसाइल तो हर जगह होते हैं, हम भी बहुत आगे हैं हमसे। वो वो मिसाइल सिस्टम में हम उनसे बहुत आगे हैं।
किस चीज़ में हम बहुत ज़्यादा आगे?
हमारे से डरती वो इसीलिए हैं कि हमने ऐसे ऐसे मिसाइल बनाए हैं और ऐसी एटमी टेक्नोलॉजी में ऐसे छोटे छोटे हमने एटम्स बनाए हैं कि हम उनकी जितनी जगह चाहे जब मर्जी उड़ा दें, ये कौन सी बात है, इसीलिए तो वो हमसे डरते हैं।
सर <laughs> आपकी इस बात पर मैं ताली बजाना चाहूँगा पहले, लेकिन अब वो मिसाइल वाली जंग नहीं ना रही सर। सर अभी इकोनॉमी की जंग है, अभी एजुकेशन की जंग है सर। सर वो पहले हम तलवारों से लड़ते थे, एक टाइम था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो हम तलवारों पर लड़ते थे, तब हमारे मुसलमानों ने उस किस्म की अपने अंदर काबिलियत पैदा की कि सबसे अच्छे तलवार चलाने वाले हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सर उस टाइम के मुसलमानों ने अपने आप को डेवलप किया था सर, अपने तालीमी निज़ाम के ऊपर काम किया था सर। अब हम नहीं कर रहे ना, मसला ये है सर। आपका निज़ाम जो आपने कहा कि हम मिसाइल में सबसे सबसे अच्छे हैं, लेकिन सबसे अच्छे भी नहीं हैं हम, लेकिन हैं अच्छे हैं लेकिन सबसे अच्छे नहीं हैं। अगर बात की जाए एजुकेशन की सर, अभी जंगें तलवारों से नहीं होती सर, मिसाइलों की भी जंगें नहीं, इकोनॉमी की जंग है सर। हम इकोनॉमिकल लिहाज से दुनिया से बहुत पीछे हैं, इस पर कब काम करेंगे आप?
आपने बहुत लंबी बड़ी अच्छी तकरीर की है, मगर मैं इत्तेफाक नहीं करता। मुसलमान का सारे का सारा दारमदार उसके ईमान उसके यकीन पे है। हमारा ईमान मजबूत है। आज मुकाबला करके देख लें, ये टेक्नोलॉजी है, ये मशीन सब ख़त्म हो जाती है। जब जंग होती है मस्जिदें बैठ जाती हैं और खाने को कुछ नहीं मिलता। और मुसलमान एक ही जो मुसलमान है ना, वो दस काफरों पे भारी है। और ये इसी चीज़ पे ईमान है हमारा और यही सच्चाई है, इसी से वो डरते हैं।
सर सर जंग किस चीज़ पर होती है, किस चीज़ से जंग करते हैं?
ईमान पे होती है ना, यकीन पे होती है। उन वो तो तनख्वाहदार उनके मुलाजम है सारे फौजी, हम तनख्वाहों पे नहीं लड़ेंगे। जब टाइम आएगा आप देख लीजिएगा।
सर फॉर एग्जांपल जंग होती है, आपने कहा कि नो डाउट ईमान बहुत बड़ी ताकत है मुसलमान की, तो होनी भी चाहिए, लेकिन अगर मैं बात करूं जंग की तो सर जंग करने के लिए हमें औजार भी तो चाहिए, हमें अपनी तैयारी भी तो चाहिए। आप जब इम्तिहान देने के लिए जाओ, आपके पास कलम भी ना हो तो आप इम्तिहान जीत सकते हो, आप इम्तिहान से पास हो सकते हो?
बात ख्याली कुछ बातें ठीक होती हैं, प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल हमने पैंसठ में किया था ना, तो तब हमारे पास कौन सी टेक्नोलॉजी थी, हमने क्या किया था, हमारे एक एक बंदे ने उनके साथ क्या सलूक किया था।
मैं वही बता रहा हूँ आपको सर। पैंसठ की जंग हमारे सामने है सर, बहुत सारे हमारे पॉलिटिशियंस ये बात कर चुके हैं कि पैंसठ की जंग इंडिया से हारे हैं।
अच्छा मुझे पहले आप एक बात बताएं ना, आप शुरू अमेरिका चाइना से हुए थे, इंडिया भी आगे ब्रेक लगी, कोई और भी सवाल करें ना।
सर आपने ब्रेक लगवाई है इंडिया पर आके, आपने मैं मैंने अमेरिका से बात की तो आपको लगा कि इंडिया पर बात करनी बेस्ट है, तो आपने उनकी बात नहीं की, आपने इंडिया पर आके बात, अपने जज्बात पे जज्बाती बहक गए आप, तो मैंने कहा चलो चलता तो चलाने दो।
<laughs> नहीं नहीं, क्योंकि नहीं नहीं ये बात नहीं है। चाइना हमारा अच्छा दोस्त है, अमेरिका भी हमारा अच्छा दोस्त है, मगर वो हमें इस्तेमाल करता है और हम इस्तेमाल होते हैं। इंडिया से ये है कि हमारे कुछ जज्बात ऐसे हैं, कुछ हमारे मसले मसाइल ऐसे हैं, और हमसायों से कभी भी अच्छी नहीं बनती। अपने घर के हमसायों से देख ले, उनसे भी आपको कोई प्रॉब्लम है, आम उमूमन लोगों को होती है।
इस बेवकूफ आदमी को मैं क्या कहूं, इसलिए मैं ये शब्द कड़े शब्द बोल रहा हूं ना, क्योंकि पता है ये इस कदर का जाहिल है, इस कदर का जाहिल है कि ये कह रहा है हमसायों से नहीं बनती। अबे तुम्हारे देश की नहीं बनती हमसायों की, इंडिया की सबसे बनती है पाकिस्तान छोड़कर। इंडिया की अफगानिस्तान से भी बनती है, इंडिया की बांग्लादेश से भी बनती है, इंडिया की भूटान से भी बनती है, इंडिया की श्रीलंका से भी बनती है। इंडिया और चाइना में डिफरेंसेस हैं, झड़पें हुई हैं, अभी भी झड़प हुई जहां पे इंडियन आर्मी में लठ बजाए चाइना के सैनिकों पर, तब भी हमारे दरमियान ट्रेड चल रही है, तब भी हम काम कर रहे हैं। लड़ाई और बिजनेस दोनों दो अलग अलग चीजें हैं, और धीरे धीरे जब बहुत ज्यादा हो जाएगा तब ये आपस में कनेक्ट होती हैं। आप लोगों की, आपके सियासतदान और आपकी जनता की तरह हम बेवकूफ नहीं हैं। <laughs> और सुनिए, लड़ाई जो है ना ईमान से अगर लड़ी गई होती, ईमान से, जो आप कह रहे हैं कि हमारे पास बड़ा ईमान है, तो चारों जंग आप जीत गए होते और कश्मीर आपका हो गया होता। मेरे एक सवाल का जवाब दे दीजिए बस। चार लड़ाइयां लड़ी आपने कश्मीर के ऊपर, सारी लड़ाइयां मोस्टली कश्मीर के ऊपर हुई हैं, क्या कश्मीर आपको मिल गया? तो जब कश्मीर आपको नहीं मिला तो फिर कहां गया आपका ईमान, कहां गया आपका जज्बा, कहां गया वो कलमा जिसकी बुनियाद पर आपका मुल्क बना था? इस पर बात क्यों नहीं करते आप लोग? पिचहत्तर साल में आप लोगों ने क्या ऐसा कर दिया, क्या ऐसी अचीवमेंट कर दी जिससे आपको फक्र महसूस हो? आपको पता नहीं है कि आप लोग जिस पे कहते हैं ना कि एटम है हम चला देंगे फोड़ देंगे, आप इसलिए जाहिल हैं क्योंकि आपको अंदाजा नहीं है कि क्या होगा अगर आपने एटम चलाया तो। और आपकी अभी एक आ, मैडम थी मिनिस्टर, उनको भी आइडिया नहीं है, बन गई है मंत्री लेकिन बुद्धि नहीं है उनमें, उनको भी आइडिया नहीं है अगर एटम की जंग हुई ना तो पाकिस्तान का क्या होगा। ये मैं नहीं कह रहा, मैं आपके ही कुछ बड़े ऑफिसर्स की जुबानी सुनवाता हूं और बड़े पत्रकारों की जुबानी सुनवाता हूं।
ये जो अनपढ़ों का टोला यहाँ फिरता है ना, बड़ा एटमी जंग और ये सजा के रखा हुआ है और ये डेकोरेशन पीस है, इन जाहिलों ने पढ़ा ही नहीं कि एटम बम होता क्या है। अब एक अरब से ज्यादा की पॉपुलेशन है, हम है सत्रह करोड़। सोच लें कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एटमी जंग हो जाती है, आपका अठारह करोड़ गया, आपने चार गुना ज्यादा बर्बाद कर दिया। कितना? अस्सी करोड़। वो फिर बीस करोड़ का मुल्क है। कोई होश के नाखून लें। ये पागलों का इधर एक हजूम है, ये एक अजीब तरह का कन्फ्यूजन, ये वाहिद कौम है जो अपनी बर्बादी की खबरों का जश्न, जश्न मनाती है।
You see our nuclear weapon uh, capability, according to ourselves, in India specific. India specific. This is what we've always said. This is absolutely ridiculous. What do we mean by that? Some uh, madman sitting there will press the button and you'll have nuclear war. And, and one or two bombs in Pakistan will finish Pakistan, but won't destroy India. We have no need for this weapon. And if we use it, we'll destroy Pakistan. It's not at all necessary. We have no nuclear threat. This uh, uh, stupid idea of the new, we are nuclear power. Who are you going to use against your nuclear weapons against? If you use one, you will get destroyed.
सुन लिया? तो ये जो आप लोग लेकर आ जाते हो कि हमारे पास तो छोटे छोटे पाव पाव भर के एटम बम हैं, <laughs> तो उससे कुछ नहीं होने वाला जनाब। पहले अपनी बुद्धि को डेवलप कीजिए। उम्र 40 की हो गई लेकिन बुद्धि वो पांचवी क्लास के बच्चे से भी खराब है। मतलब इंडिया के पांचवी क्लास के बच्चे की बात कर रहा हूं, उससे भी खराब है। पाकिस्तानी पांचवी क्लास में समझिएगा, पाकिस्तान तो खैर बात ही नहीं करूंगा मैं उसकी एजुकेशन सिस्टम की। तो उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि आप इंडिया को एटम के नाम से धमका देंगे, तो आप देखिए कि आपने चार लड़ाइयां लड़ी, उसके अंजाम क्या हुआ? क्या आप अपने मकसद में कामयाब हुए? नहीं हुए। <laughs> आपके पीएम साहब ने कहा था कि घास खाएंगे लेकिन एटम बनाएंगे, तो बस देखिए वो बात सच हो गई। एटम तो बना लिया आपने, लेकिन अब घास खानी पड़ रही है आपको। पाकिस्तान घास ही तो खा रहा है अब।
हैं। तो मैं यही कहूँगा, तो
सर हमें, मुझे तो अपने हमसायों से कोई मसला नहीं है।
मैंने हंड्रेड परसेंट नहीं कहा, फिफ्टी परसेंट को कोई ना कोई बात ऐसी होती है जो उनकी अच्छी नहीं लगती।
सर आप, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम में से सबसे बेहतर मुसलमान वो है जो अपने हमसायों के लिए बेहतर है, तो क्या हम अपने हमसायों के लिए बेहतर हैं?
बिल्कुल, मैं तो जब भी दुआ करता हूँ पहले अपने हमसायों की, मोहल्लेदारों की, रिश्तेदारों की करता हूँ। अपनी तो बारी पता नहीं आती भी है नहीं कि नहीं आती, मगर दुआ तो सबसे पहले मैं हमसायों और मोहल्लेदारों के लिए करता हूँ।
सर टेक्नोलॉजी के लिहाज से दोबारा पे दोबारा टेक्नोलॉजी के लिहाज से आए तो टेक्नोलॉजी में हम कितना रिलायबल कर रहे हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी में हम बहुत पीछे हैं सर। अगर हम स्पेस की ही बात करें तो स्पेस स्पेस की भाई ये अगर आपने इंडिया की बात की तो मैं दोबारा बताता चलूँ, इंडिया एक ऐसी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहा है कि वो अपनी न्यूक्लियर पावर को स्पेस पर लेके जाने की सोच रहा है सैटेलाइट के थ्रू, कि अपने दुश्मन को वहीं से बैठ के टारगेट करे, कोई जंग की ज़रूरत नहीं है, कोई तरवालों की ज़रूरत नहीं है। सर टेक्नोलॉजी में हमें एडवांसमेंट की ज़रूरत है, एडवांस हासिल करने की ज़रूरत है। हम वो नहीं करेंगे तो सर हम हमारा जज्बा जब ऊपर से मिसाइल आएगा तो क्या करेगा?
मैं इसको अफ़गानिस्तान की तरफ ले जाता हूँ। अमेरिका के पास कितनी टेक्नोलॉजी थी, क्या कुछ नहीं था, कैसे कैसे उन्होंने बम चलाए हैं। तो उधर उनकी टेक्नोलॉजी किधर की थी? उधर भी ईमान था, उधर भी वही पहाड़ थे, वही सब कुछ था, इधर भी वही जज्बा, वही यकीन है। वो अमेरिका से तो ज़्यादा इंडिया के पास टेक्नोलॉजी नहीं है ना, हमने उनको भगाया, इनको।
आपने उनको भगाया, शर्म नहीं आती है बोलते हुए? भगाया आपने। अमेरिकन ने जब तक चाहा तब तक रहे वो। जब अमेरिकन को लगा कि हमारा काम अब यहां पर खत्म हो चुका है, वो भग लिए वहां से, रातों रात निकल लिए। ये काम 40 साल रहे ना वहां पे, अफगानिस्तान पर राज किया ना एक तरह से अमेरिकियों ने 40 साल। तो 2 साल में क्यों नहीं भगा दिया, 3 साल में क्यों नहीं भगाया, 4 साल में क्यों भगाया, 5 साल? अमेरिकन छोड़ के गए हैं खुद, तब तालिबान को सत्ता मिली है। अगर वो छोड़कर नहीं जाते तो घंटा अब तक कुछ ना मिलना। और आपने भगाया, आपने भगाया तो उसका अंजाम देख रहे हैं क्या हो रहा है। तालिबान वाले ठोक रहे हैं आप लोगों को, पाक फौजी निपटे जा रहे हैं। अभी बन्नू में क्या हुआ, तालिबान ही थे ना। <laughs> आपने भगाया था ना अमेरिकियों को। <laughs> कितनी बड़ी गलतफहमी में जीते हो यार आप लोग, कितनी बड़ी गलतफहमी में जीते हो आप लोग।
जिन जिन लोगों ने अफगानिस्तान में तालिबान के टेक ओवर को सेलिब्रेट किया था, वो सब आज के सूरत हाल के जिम्मेदार है। They are responsible for it. हम यहाँ से शादियाने बजा रहे थे, यहाँ से हम लोग अपने सहाफियों को वहां पर भेज रहे थे कि आप लोग सेलिब्रेट करें। जिन जिन लोगों ने भी उस काबुल के टेक ओवर को सेलिब्रेट किया है, आज हमारे वो मुजरिम है। आज जो हमारे जो यो खून बह रहा है, उन लोगों के हाथ हमारे खून से रंगे हुए हैं, तो वो इन सबको इस चीज का जिम्मेदार हमें ठहराना होगा।
हमने सोवियत को भगाया, रशिया को भगाया, हमने अमेरिका को भगाया, और खुद कहां पर खड़े हो आप? खाने को लाले पड़े हैं, रोटी नहीं मिल रही, <laughs> भीख मांगनी पड़ रही है, दुनिया भर में भिखारी मुल्क साबित हो चुके हो। आपके पीएम साहब कहते हैं, भाई साहब मैं नहीं कह रहा, अफंड मत होइएगा, पीएम साहब कहते हैं आप कटोरा लेकर घूमते रहते हो।
भी भगा लेंगे।
सर सही। तो सर आपने कहा कि अफगानिस्तान के ऊपर सर देखें ना, उधर नस्लें तबाह हो गई, लोगों के लोग तबाह हो गए। सर सर हम पीस की तरफ क्यों नहीं आते, जंग को साइड पे क्यों नहीं छोड़ देते हैं?
भाई जो है ना, हम पहले दावत अच्छी देंगे, ईमान की देंगे, जब कोई नहीं मानेगा तो फिर तो दूसरी तरह समझाना ही पड़ता है ना।
सर ईमान की दावत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग उस वक्त इख्तियार की जब सारे को सारे साफ ख़त्म हो गए, हर चीज़ करके कोशिश की। तो हम पहली बात जंग ही करते हैं, उसके बाद सोचते हैं कि भाई ये काम करेंगे तो फिर ये जंग सबसे पहले जंग होगी। तो फिर क्या मुसल जंग इसीलिए रखी गई थी कि हम लोगों को डराएं इस बात से कि भाई हम जंग कर सकते हैं?
नहीं नहीं नहीं, ये बात नहीं है। आप शायद आपका अपना एक ख्याल है, ऐसा नहीं है। असल में होता यह है कि अब जब किसी मुसलमान पे, क्योंकि हर मुसलमान हम बहन भाई हैं, अब एक मुसलमान पे कोई जुल्म होगा तो मैं तो बर्दाश्त नहीं करूँगा। वो किसी भी जगह पे दुनिया में कहीं हो मुसलमान, मेरे लिए उसके लिए अच्छे जज्बात हैं, अच्छी ख्वाहिशात हैं और अच्छी तमन्नाएं और अच्छी दुआएं हैं। और मैं उनके लिए अगर मुझे मेरे पास मुझे इजाज़त दे तो मैं उधर जाके भी उनके लिए तैयार हूँ खिदमत के लिए। ये मुझे अब मैं इसमें कोई पीछे नहीं हटूँगा किसी भी जगह पे।
बिल्कुल सही। तो आने वाले टाइम में इंडिया के साथ रिलेशन बेहतर करने के इस बारे में सोच रहे हैं या नहीं?
हाँ बिल्कुल, दावत तो देनी चाहिए। मुसलमान का पहला काम ही ये है कि दावत दो, समझाओ, समझ आए तो अच्छी बात है, ना समझे तो हमें उनको आज़ादी है अपने मज़हब में जिए, मगर हमारे मज़हब को ना छेड़ें, बस ये असूल है।
सर आपको आपको किससे मसला है, पॉलिटिशियन से या इंडियन अवाम से या हिंदुइज्म से मसला है?
ना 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 हमें हिंदुओं से मसला है, ना इंडिया की जो अवाम है उनसे कोई मसला है। हमें मसला ये है कि वो किसी भी मुसलमान पे कोई जुल्म ना करें, उनको तंग ना करें, उनको अपनी मजहबी आज़ादी दें और हम उनको भी आज़ादी देंगे अपने मज़हब में जो मर्ज़ी करें। हमको छेड़ेंगे तो हम तो नहीं फिर उनको माफ़ करेंगे फिर।
अगर आप ऐसी बात कर रहे हो, है हिम्मत, है हिम्मत, चैलेंज दे रहा हूं तुम्हें, चैलेंज है हिम्मत, इंडिया छोड़ दो, अपने देश में जो मुसलमानों के खिलाफ हो रहा है, शिया मुसलमानों के खिलाफ आवाज उठा दो। अगर तुम सुन्नी हो तो उठाओ आवाज अपने शिया मुसलमानों के लिए। अगर तुम में हिम्मत है तो इस्लामाबाद में जो मंदिर बनना है हिंदुओं का, उसको बनवा कर दिखवाओ। है हिम्मत?
बातें बड़ी बड़ी करने से नहीं होता, एक्शन करके दिखाना पड़ता है, काम करना पड़ता है। चार हजार शियाओं को पिछले कुछ टाइम में मार चुके हैं आपके यहां लोग, और अहमदियों को तो आप गिनते ही नहीं हो मुसलमानों में। आपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में यह कानून बना दिया कि अहमदियों को मुसलमान होने का हक नहीं है। आप हक की बात करते हो, उठाओ अपने मुसलमान भाइयों के लिए आवाज। अभी हाल ही में पेशावर में शायद एक शिया मस्जिद में ब्लास्ट हो गया था, साठ सत्तर शिया मारे गए थे। उठाओ आवाज उनके खिलाफ। आपके यहां जो शिया काफिर शिया काफिर के नारे लगते हैं रैलियों में, उनके खिलाफ आवाज उठाओ। क्यों? वहां तो सर तन से जुदा हो जाएगा जैसे ही आप बोलोगे उस रैली में जाकर आपने शियाओं का पक्ष लिया तो वहीं पे हो जाएगा। अगर है हिम्मत रीढ़ की हड्डी में सीधी खड़ी होने लायक तो करो। दूसरे देश की चिंता तो बाद में करना, पहले अपने देश में जो मुसलमानों पर अत्याचार हो रहे हैं उसके खिलाफ आवाज उठाओ, तब तो बात बनेगी।
तो हम पूरा उनको
सर यकीन करें कि बहुत सारे मुसलमानों से मेरा इंटरेक्शन होता है जो कि इंडिया के अंदर मौजूद है। वो हमें कहते हैं कि भाई हम इतने ही खुश हैं जितने आप लोग पाकिस्तान में खुश नहीं हो। कहते हैं कि वहाँ पर मसले हो जाते हैं, यहाँ पर भी तो मसले हुए थे सर। मॉडल टाउन का मसला देख लें, यहाँ पर हिंदू तो नहीं थे, सारे मुसलमानों के साथ हुए। वहाँ पर इतनी बड़ी आबादी रहती है सर, अगर आप देखेंगे तो एक अरब हिंदू के दरमियान पैंतीस करोड़ मुसलमान रहते हैं सर। अगर उनमें से छोटा मोटा मसला हो जाए तो इसको इग्नोर कर देना चाहिए, यानी बड़ा दिल करके।
नहीं, ये क्या बात हुई? आप मुझे ये बताएं ना पहले कि एक बंदा आगे कहे कि को जय श्री राम, ये हमारा ईमान हम नहीं कहते, क्यों कहें? वो उधर जो बंदा नहीं कहता उसको वो काट देते हैं। ये कौन सा ईमान है और ये कौन सा मज़हब है और ये कौन सा तरीकाकार है?
सही सही।
ये तो आज़ादी नहीं है ना।
इत-, इनकी बात से कितना इत्तेफाक करते हैं और क्या वाकई में ही अगर कोई मुसलमान से आप लोग कहते हैं कि जय श्री राम का नारा लगाओ, नहीं लगाते तो मुसलमान को काट देते हैं, इनकी बात पर आप कितना कुछ सहमत हैं या नहीं है वो भी उसका भी जवाब दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।
मैं जवाब देता हूं ना, मैं जवाब देता हूं। वहां पर नहीं होता क्या? सियालकोट में क्या हुआ था? उस बेचारे श्रीलंकन को क्यों मार दिया गया? क्यों? क्योंकि उस पर आरोप लगाया गया कि इसने इस्लाम के खिलाफ कुछ बोला है। जिंदा जला दिया आप लोगों ने उसे सड़क पर। तब तो नहीं पूछेंगे। हिंदुओं पर लगातार वहां पर जुल्म किए जा रहे हैं, मंदिर तोड़ दिए जाते हैं, जला दिए जाते हैं मंदिर, वो बेचारे रोते रोते रह जाते हैं, कोई उनकी उसकी सुनवाई नहीं होती। तब कहां हैं आप? कहां हैं आप? हिंदू नाबालिग बच्चियों को अभी लेटेस्ट एक आई है, फिर से कन्वर्ट कराया गया है, जबरन उसे इस्लाम धर्म कबूल करवाया गया है। उनकी शादियां कराई जाती हैं, बारह तेरह साल की बच्चियां, दस साल की बच्चियां, हिंदू हिंदू एक हजार से ज्यादा हर साल हिंदू बच्चियों के साथ ऐसा किया जाता है वहां पर। तब कहां आपको नहीं दिखता? तब जुल्म नहीं है वो? नहीं, तब तो वो आपकी शान है, क्योंकि इस्लाम में आपके यहां कहा गया है वैसा करने को।
और मुझे याद आता है आपके यहाँ के जिन्ना इंस्टीट्यूट की एक डॉक्यूमेंट्री थी आ, अपने ही मुल्क में बेगाने, जाकर शर्म आए तो आप लोग देख लीजिएगा। उसमें उसमें एक शिया आ, महिला थी, उन्होंने बताया कि कैसे उनके पति का पति को कत्ल कर दिया गया इस बात को कह के शिया को मारोगे तो जन्नत में जाओगे। सुनिए,
मेरे हस्बैंड निकले कोई आठ बजे घर से फैक्ट्री के लिए, रमज़ान का महीना था। आठ बजे घर से निकले, मुझे साढ़े आठ जो है फैक्ट्री के कारपेंटर का जो है वो फ़ोन आ गया कि साहब को जो है वो मार दिया। उनका गुनाह यह था कि वो शिया थे। साहब की गाड़ी को रोका, साहब की साहब ने जब गाड़ी रोकी तो साहब को कहा कि बाहर निकलो, तो साहब ने कहा किस लिए? तो उसने कहा कि जी हमने आपको मारना है। तो उन्होंने कहा हमारा कसूर, मेरा कसूर क्या है? तो उसने कहा जी तुम शिया हो और हमें ये कहा कि एक शिया को मारोगे तो सात जन्नत के दरवाजे खुलेंगे।
अब इसके बाद भी तो आपको शर्म आएगी नहीं, क्योंकि आप बेशर्म हैं। अपना घर नहीं दिखेगा पहले, दूसरों के घर से बहुत जलन होगी कि दूसरे के घर में मुसलमान कैसे सुख सुख से है। जब आपके 22 करोड़ में प्रॉब्लम्स हैं तो हमारे यहां तो 122 करोड़ है भाई। जब आपके यहां 98% एक ही मजहब के लोग हैं तब भी मारकाट मची हुई है। हमारे यहां तो फिर भी आपके लिहाज से बहुत कम है। हमारे यहां झगड़े झंझट हैं, मैं ये नहीं माना कि झगड़े झंझट बहुत कम होते हैं, झगड़े झंझट, और उसके बाद भी आपको लगता है कि यहां पर मुसलमानों को दबाया जाता है, तो थू है आप पर।
वालेकुम सलाम।
कैसे हैं आप?
मैं शुक्र है ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह सर मैं ठीक। नाम आपका?
दाऊद तनवीर।
दाऊद साहब करते क्या हैं?
एमफिल केमिस्ट्री कर रहा हूँ एफसी कॉलेज से।
बहुत ज़बरदस्त यार। बेसिकली मेरा आज का आपसे बात करने का पर्पस ये है कि अगर मैं टेक्नोलॉजी के लिहाज से बात करूं तो कौन सी कंट्री ज़्यादा आगे है? तीन कंट्रीज़ का नाम लूँगा, China, Pakistan, India.
India.
India आगे है किस हवाले से?
कंप्यूटर साइंस में।
आ, कैसे थोड़ा एक्सप्लेन करें, मेरी ऑडियंस को ज़्यादातर समझ नहीं आता।
अगर आप अमेरिका की जितनी यूनिवर्सिटी देखें, जित काफ़ी इंडियंस वहाँ पे हैं, पढ़ रहे हैं, एक्सेल कर रहे हैं, तो इससे पता चलता है कि इंडियंस काफ़ी ज़्यादा हैं as compare to other countries. Chinese लोग कम हैं, तो इंडिया बहुत प्रोग्रेस कर रहा है कंप्यूटर साइंस में।
लेकिन बहुत सारे पाकिस्तानी इस बात को मानते नहीं हैं। अगर उनको पता भी है कि वाकई में इंडिया डेवलप हो रहा है, अगर साइंस के लिहाज से भी बात करें तो बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुका है, लेकिन हम इस चीज़ को मानते क्यों नहीं है? एजुकेशन की कमी है या हम समझते हैं कि भाई दुश्मन है उसकी तारीफ़ नहीं कर सकते?
पुरानी बस जड़ें दुश्मनी दुश्मनियाँ हैं, उसकी वजह से एक इमेज बैठ गया हुआ है कि कि इंडिया अच्छा नहीं है। अदरवाइज हम एक कंट्री होते तो बहुत एक्सेल करते एज अ होल। जी।
तो आप पर्सनली इंडिया को कैसे देखते हैं?
इंडिया को मतलब एशियन कंट्री हमारी तरह ही, मतलब
मतलब क्या आपको दुश्मनी का कोई फैक्टर नहीं, कोई मसला नहीं?
नहीं नहीं कोई फैक्ट जी, लोग इमिग्रेशन भी तो करते हैं ना आखिर बाहर, वहाँ भी सारे मिलते हैं।
बिल्कुल सही। ग्लोबल एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया टेक्नोलॉजी के लिहाज से दुनिया के तीसरे नंबर पर आ चुका है। अगर स्पेस की बात कर लें, स्पेस में देखें ना, इंडिया ने अपनी जड़ें कैसे जड़ें मजबूत कर ली हैं। सबसे पहले चांद पर उन्होंने ये पता लगाया कि भाई चांद के अंदर पानी मौजूद है। दूसरे नंबर पर मार्स पर फर्स्ट अटैम्प्ट के अंदर पहुंच गए।
इतनी बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी उन्होंने बड़े बड़े नाम अपने नाम किए, हम कहाँ रिलायबल कर रहे हैं, हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं?
हम वैसे इस लिहाज से तो पीछे हैं, लेकिन पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, लाइक मेहनत कर रहे हैं अपने तौर पे, टाइम लगेगा थोड़ा सा नए आइडिया सीखने में।
अगर आईटी की बात करें तो आईटी में हमें इंडिया को बीट करने के लिए कितना टाइम चाहिए?
सर ये तो कोर्सेज पे डिपेंड करता है, जितनी एजुकेशन बढ़ेगी, अपडेटेड चीज़ें पढ़ाएंगे, उस पर सारा डिपेंड करता है। आउटडेटेड कोर्सेज हैं, जिस तरह वो जावा स्क्रिप्ट पढ़ाई जाती है बच्चों को, तो वो नई अपडेटेड पढ़ाई जाए। पुराने पुराने कोर्सेज जो प्रोफेसर ने पढ़े होते हैं वही पढ़ाते हैं बच्चों को, कुछ नया सिखाएं, प्रोजेक्ट्स हैं बच्चों को और नया सिखाएं।
आप टीचर हैं?
नहीं, मैं तो स्टूडेंट हूँ अभी।
अभी स्टूडेंट हैं, मतलब कि अगर आप टीचर होते तो बच्चों को क्या पढ़ाना प्रेफर करते पाकिस्तान के?
मॉडर्न अप टू डेटेड चीज़ें, मतलब वही पुरानी टेक्स्ट बुक टाइप चीज़ें नहीं, मतलब रट्टा सिस्टम नहीं, समझ बूझ थोड़ी होनी चाहिए।
अगर हम बाहर की कंट्रीज़ की बात करें, मिडल ईस्ट की बात करें, यूरोप की बात करें, अमेरिका की बात करें, जापान की, आप किसी भी कंट्री का नाम ले लो, पाकिस्तानी जाते हैं एज अ वर्कर के तौर पर। लेकिन अगर हम इंडिया देखें तो वेल एजुकेशन में वो जहाँ पर जाकर कंपनी के सीईओस बनते हैं या मैनेजर्स बनते हैं, मैनेजर्स बनने के लिए, सीईओस बनने के लिए, अपना काम करने के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं जो कि बच्चों को सिखानी चाहिए?
इंटरप्रेन्योरशिप, मतलब दूसरों के लिए आप कमाई का ज़रिया बने, ना कि खुद कमाएं, profit कमाएं, दूसरों को भी मौका दें कमाने का, एम्प्लॉयमेंट बढ़ाएं। ये पाकिस्तान में इस चीज़ की कमी है। जी।
एक रिपोर्ट के मुताबिक, पिछले टाइम एक रिपोर्ट निकली जिसके मुताबिक रिसर्च की गई, डाउन न्यूज़ के रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने बताया कि तकरीबन 55% पाकिस्तानी चाहते हैं कि बाहर इमिग्रेशन करना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं। इसको कैसे देखते हैं आप?
इसको बस हर कोई अपना फ़ायदा देखता है। यहाँ के हालात आप देख रहे हैं जैसे दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं, इकनॉमिकली, पॉलिटिकली भी, और यही है, हर कोई अच्छा फ्यूचर चाहता है बस अपने बच्चों के लिए और अपने लिए। ये बात
इधर इधर एक मैंने आपसे पहले एक बंदे का इंटरव्यू किया, वो कहने लगा कि हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों के साथ इतना ज़्यादा जुल्म होता है कि उनको ज़बरदस्ती ये कहा जाता है कि जय श्री राम का नारा लगाओ, अगर ये नारा नहीं लगाओगे तो तुम्हारा सर कला सर दर से अलग कर दिया जाएगा। क्या आपको लगता है कि जो दुनिया की वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गया, अब भी उसके अंदर इस किस्म के लोग पाए जाते होंगे, इस किस्म की मेंटालिटी के लोग पाए जाते होंगे? मैं ये कह रहा नहीं पाए जाते, क्या सबके साथ ऐसे ही होता है?
होते होंगे, लेकिन आपने अपना बचाव खुद ही करना होता है। आप उनसे बस ये है कि बहस ना करें, साइड पे हो जाएं, उनसे मैस अप करने की ज़रूरत ही क्या है। तो ये बात है, हर जगह अच्छे बुरे लोग होते हैं।
सही बात
मज़हब के नाम पे जो आपको तंग करते हैं, खुद उनका भी मज़हब कोई पूरा नहीं होता।
तो सही बात है। तो अगर ये इंडिया से लोग जो कहते हैं कि सिर्फ पाकिस्तान में ऐसे होता है, जो चंद एक लोग कहते हैं, सारे नहीं कहते, जो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सारे के सारे लोग बुरे हैं, जो कि पाकिस्तानी में भी चंद एक लोग ऐसे मौजूद हैं कि जो कहते हैं कि इंडिया सारा ही बुरा है, उन लोगों के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखें, अच्छाई बुराई तो आपके अंदर होती है, ये कोई रीजन या कोई प्लेस डिटरमिन नहीं करती। वो आपका कैरेक्टर बताता है कि मैं क्या हूँ, कोई मज़हब भी नहीं बताता।
हाँ।
क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को?
अ, किस हवाले से?
किसी भी हवाले से दो मुल्कों के दरमियान प्यार मोहब्बत और इंडिया से जो नफ़रतें ये ख़त्म हो सकती हैं? पहले तो ये सवाल का जवाब दें, ख़त्म करके हमें भाईचारा करना चाहिए या ट्रेड कर लेनी चाहिए या नहीं?
देखें, ख़त्म तो नहीं हो सकती, पासपोर्ट ही लागू हो गए, लेकिन ये है कि फ्रेंडली टर्म्स बनाई जा सकती हैं, ट्रेड इकोनॉमी अब जुड़ तो नहीं सकते, अलहदगी हो गई है तो ये है कि ट्रेड कर सकते हैं, विजिट वीज़ा खोल दें, इजीली कर दें और नफ़रत एक कम कर दें, जो पुरानी बातें थी उनको भूल जाएं, नए सिरे से इस्टेब्लिशमेंट करें।
ट्रेड कर सकते हैं ना, ट्रेड के बारे में। वीज़े से मुझे याद आया, जब महात्मा गांधी ने ये मुल्क बनाया, जब मुल्क बना हमारा, दोनों मुल्क बने, तो उन्होंने कहा कि मैं वीज़ा नहीं रखूँगा दो मुल्कों के दरमियान। मैं वो तो चाहते थे कि मैं बंटवारा ही ना करूँ, अगर बंटवारा हो भी गया तो दो मुल्कों के दरमियान फ्री होगा, जैसे वीज़ा जो मर्जी पाकिस्तानी इधर आना चाहिए इधर चले जाए, इंडियन इधर आना चाहते इधर चले जाए। लेकिन आपके हालात देखने के बाद क्या गांधी की रूह और कायदे आज़म की रूह दोनों रोती होंगी कि नहीं?
अफसोस होता होगा कि इस तरह हो गया, लेकिन अ, क्या कह सकते हैं, बस अब डिवीजन तो हो गई है अब जी, उसको जोड़ा तो अब नहीं जा सकता।
बिल्कुल सही।
हाँ,
चले मैसेज दे दें कोई पीस का,
यही कि अमन कायम रखें और एक दूसरे के साथ मोहब्बत से पेश आएँ और नफ़रतें ख़त्म करें। वैसे भी पाकिस्तानी भी लोग भी ऐसे बटे हुए हैं सारे, कौन से जुड़े हुए हैं
जैसे कि
आपस में, वैसे पर्सनल ताल्लुकात एक दूसरे से, कोई उधर चला गया कोई उधर चला गया है, यूनिटी नहीं है, फिरके कई बन गए हुए हैं मतलब।
बहुत शुक्रिया यार, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। Thank you so much, nice talking.
तो दोस्तों वीडियो हो गया है ख़त्म और वीडियो आपने देख लिया। ये जो आखिर वाले भाई साहब थे, इन्होंने थोड़ी सी आ, मतलब लॉजिकल बातें की, अच्छी बातें की। ये थोड़े मुझे लग रहा है प्रोग्रेसिव पाकिस्तानी थे। देखिए मैं भी हर पाकिस्तानी को नहीं कहता, पूरे पाकिस्तान को नहीं कहता, लेकिन ज़्यादातर हैं जो जो पहले वाले भाई साहब थे उनकी तरफ, जाहिल, बिना फैक्ट के बात करने वाले, बिना लॉजिक के बात करने वाले। तो जाहिर सी बात है कि आदमी को गुस्सा भी आता है, हंसी भी आती है। दूसरी बात कही कि जी अब तो डिवीजन हो गया, जुड़ नहीं सकते। तो इसका एक जवाब देना चाहूंगा मैं कि ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी जुड़े ना, उनके बीच तो दीवार थी, थी ना दीवार, वो दीवार टूटी, बर्लिन की दीवार बड़ी मशहूर है, टूटी, दोनों देश एक हुए, आज जर्मनी एक है। लेकिन उसमें और हम में फर्क है। वहां पर रिलीजन का मसला नहीं था, रिलीजन का मसला यहां पर है, क्योंकि आपका देश रिलीजन के नाम पर बनाया गया, इस्लाम के नाम पर आपका देश की नींव पड़ी, इस्लाम के नाम पर आपका देश पैदा हुआ, इस्लाम के नाम पर आपने कहा कि हम हिंदुओं के साथ नहीं रहेंगे, हम अलग मुल्क लेंगे, आपने ये कहा। तो नफरत की बुनियाद पर ही तो आपका देश बना, क्योंकि अगर हिंदुओं से नफरत नहीं होती, आप लोगों को ये नहीं लगता कि जी हिंदू तो हम हिंदुओं के उसमें कैसे रहेंगे, हिंदू प्राइम मिनिस्टर को हम कैसे बर्दाश्त करेंगे, तो नहीं जी हमें नहीं रहना, हमें तो अलग रहना है जी। ये नफरत ही थी ना, नफरत की बुनियाद पर ही आपका देश बनाना।
अब वही नफरत की जो फसल आप लोगों ने बोई थी वो काट रहे हो, और उस काटने के नतीजे में यह हुआ है कि ना आपकी एजुकेशन अच्छी हुई है, ना आपके लोग अच्छे हुए हैं, ना आपकी इंडस्ट्री ग्रो की है, ना आपकी सियासत अच्छी हुई है, ना आपकी डेमोक्रेसी स्टेबल हुई है, ना आपकी अब करप्शन कम हुआ है। आप ये तो नतीजे हैं ना जो दिख रहे हैं सामने। तो जब रिजल्ट सामने हो तो उन्हें देखकर अगर आप उसके बाद भी नकार रहे हो इन सारी चीजों को, तो फिर आपसे बेवकूफ दुनिया में कोई बड़ा है नहीं। और आप लोगों के साथ यही हो रहा है। जो चंद लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, जो जानते हैं कि क्या हो रहा है, वो बेचारे बोल नहीं पाते क्योंकि वहां पर दबा दिया जाता है। और ऊपर जो ये खटखट की आवाज आ रही है उसके लिए मैं माफी चाहूंगा, क्योंकि ऊपर किसी फ्लैट में काम चल रहा है, तो इसलिए आपको कटिंग की और ड्रिल की और हथौड़े की आवाज आ रही है, तो इसके लिए माफी चाहूंगा। थोड़ा सा बेयर कर लीजिए, मुझे लगा दो चार दिन काम चलेगा ये, तो बीच बीच में आपको ऐसी आवाजें आती रहेंगी। अच्छा जी, वापस आता हूं मैं कि जी जो इंडिया है वो थर्ड ग्लोबल साइंटिफिक पब्लिकेशन में थर्ड नंबर पर आ गया है। देखिए, ये भी काम रातों रात नहीं हुआ है, इसके लिए भी हमने बड़ी मेहनत की। और दूसरी बात की, अगर मैं इसे थोड़ा हिस्ट्री में और पीछे जाऊं, मैं कई हजार साल पीछे जाऊं, तो साइंस को लेकर हमारे धर्म में, हमारे सनातन धर्म में बहुत अच्छी बात कही गई है और समझाया गया है कि साइंस क्या है। आप लोग आज जानते हो कि नाइन प्लेनेट्स होते हैं। हमारे धर्म ग्रंथों में हजारों साल पहले लिखे गए कि भाई नौ ग्रह हैं। प्लेनेट को हिंदी में ग्रह कहते हैं, ग्रह, तो नौ ग्रह हैं, उसमें भी नाम है उनका भी, शनि, मंगल, आप समझ रहे हैं, नाम है बृहस्पति, और उन्हीं के नाम पर प्लेनेट्स हैं। तो ये हजारों साल पहले लिखी गई हमारी किताबों में। तब शायद किसी ने ढूंढा भी नहीं होगा कि नौ प्लेनेट हैं, जब जब जबकि ये बातें लिखी हैं किताबों में। तो ये बात समझनी चाहिए कि देखिए, हम लोग हमेशा से पढ़ाई लिखाई और इन पर रहे हैं। आप देखिए, जैसे नालंदा में जो यूनिवर्सिटी हमारी जलाई गई, बख्तियार खिलजी जो मुस्लिम हमलावर था, उसने जलाई, तो उसने सबसे पहला काम किया कि वो पूरी यूनिवर्सिटी जला दी, और उसकी कहते हैं कि पता नहीं कई दिनों तक वहां की लाइब्रेरी जलती रही क्योंकि उसमें किताबें इतनी ज्यादा थी। दुनिया भर से लोग वहां पढ़ाई करने के लिए आते थे नालंदा यूनिवर्सिटी में। तो इस बात से सोचिए कि तब, ये बात कई सौ साल पहले की है, तब भी हम पढ़ाई लिखाई पर कितना ध्यान देते थे। तो ये वो परंपराएं चली आ रही हैं कि हम एजुकेशन पर शुरू से ही, पहले से ही हमारा ध्यान रहता है। तो आज भी हम उसी अपनी परंपरा को, अपनी संस्कृति को फॉलो कर रहे हैं। एजुकेशन इज मस्ट, एजुकेशन तो होनी ही चाहिए, और उसी का नतीजा है कि आज हम डेवलप हो रहे हैं, क्योंकि सारी चीजें एजुकेशन से शुरू होती हैं, सारी चीजें। हाँ, हो सकता है उसमें उसामा बिन लादेन टाइप के भी आता है कि वो सिविल इंजीनियर बन के भी आतंकवादी बन गया, तो खैर वो उस पर हम मैं कुछ कह नहीं सकता, जो जिसकी नियति जैसी, जिसकी सोच वैसी। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं कि वो जो पहले वाले भाई साहब कह रहे थे कि जी हम इस्लाम मुसलमान हैं, हम ये हैं वो हैं, अरे भाई आप मुसलमान हैं तो हैं, इसमें किसी को इनकार तो नहीं है। मैं हिंदू हूं तो हूं, लेकिन अगर मैं ये कहने लगूं कि भाई नहीं, मुसलमान तो दो टके के लोग हैं, मुसलमान धर्म ही, इस्लाम धर्म ही बेकार है, वो तो बड़ा वाहियात धर्म है, ये है वैसा है, मैं किसी धर्म पर उंगली नहीं उठा सकता। आप इस्लाम को मानने वाले मानिए, मैं अपने सनातन धर्म को मानता हूं, मैं सनातन धर्म को मानूंगा। लेकिन दरअसल दिक्कत क्या होती है कि पाकिस्तानियों की तरफ से सबसे पहला जो अटैक होता है ना, वो ये होता है, अरे वो तो हिंदू हैं यार, वो तो बड़े गलीज लोग हैं यार, वो तो बनिया लोग हैं यार। आप समझ रहे हो? तो जब सामने वाला बंदा आपकी ऐसी बातें सुनेगा कि भाई वो अपने आप को आ, सुपर बता रहा है, जिसके पास दो कौड़ी का ज्ञान नहीं है पाकिस्तानी के पास, और जो एजुकेशन ले रहा है, लोग लॉजिकल बातें करते हैं, उनको बता रहे हो दो कौड़ी के लोग, तो फिर तो गुस्सा आएगा ना। तो यही हो रहा है। तो आप अगर आपको भी इज्जत पानी है तो आपको सामने वाले को इज्जत देनी पड़ेगी। ये तो आपके यहाँ भी कहा जाता है ना। और जाहिर सी बात है कि हमारे यहाँ पढ़ाई लिखाई का माहौल है, हम इतना फालतू में बातें नहीं करते कि जी ये दीन और वो और ऐसा वैसा नहीं। भाई आप काम करिए, आप अपने दीन को भी मानिए, काम भी करिए, देश के डेवलपमेंट में योगदान दीजिए, जहां भी रहिए वहां पर अपने देश का नाम रोशन कीजिए। पाकिस्तानियों की तरह नहीं कि हर जगह गेट आउट पाकिस्तानी चल रहा है। ये फर्क है। तो ये फर्क जब तक आप लोग मिटाएंगे नहीं तब तक आप लोगों की हालत ऐसी ही रहेगी। और बाकी आपका देश कहां पहुंच गया है ये किसी को कहने की, बताने की, सबूत देने की जरूरत ही नहीं है, आप भी जानते हैं। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।